नमस्ते dear students, welcome to Mandhan Academy. आप सभी का स्वागत है। गाइस, छोटा सा वीडियो है, within short span of time आज के पेपर का हम एनालिसिस करेंगे। आज है TWELFTH OCTOBER। आज के दिन MHT CET के दो स्लॉट्स में एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ है। तो डियर स्टूडेंट, दोस्तों, मित्रों, देवियों और सज्जनों, आपके ज़्यादा समय नहीं लूँगा। आपका समय कीमती है। आपके समय की पूरी कदर करते हुए, पूरी रिस्पेक्ट और पूरे आदर और पूरे सम्मान के साथ मैं तीन से चार मिनट में इस वीडियो को सम अप करूँगा ताकि आपको पता चल सके कि एग्ज़ाम में आया क्या था। सो थ्री टू वन। गाइस, सबसे पहले आ, मेरा जो Telegram ग्रुप है, मैंने वहाँ पे सारे के सारे पीडीएफ शेयर करके रखे हैं। अब ये Telegram ग्रुप की लिंक कहाँ है, जैसे कि आप देख पा रहे हो गाइस, आफ्टरनून में मैंने शेयर करी हुई है एक पीडीएफ फर्स्ट शिफ्ट की। उसके बाद मैंने इवनिंग में सेकेंड शिफ्ट के सारे क्वेश्चन शेयर करे हुए हैं, क्वेश्चन एंड कंसेप्ट शेयर करे हुए हैं। So guys, on an average अगर डिफिकल्टी लेवल देखी जाए तो एवरेज थी डिफिकल्टी लेवल, ठीक है। ये कुछ क्वेश्चंस भी हैं जो हमारे सामने हैं स्क्रीन पे, तो आप देख पा रहे हो डेफिनेट इंटीग्रेशन से एक क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। आ, उसके बाद इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री, प्रोबेबिलिटी पे भी सिंपल क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। उसके अलावा सीक्वेंस एंड सीरीज से बहुत सिंपल क्वेश्चन आया हुआ है। ये सारे क्वेश्चन की पीडीएफ गाइज आपको कहाँ पे मिल जाएगी? यस डियर स्टूडेंट, आपको Telegram ग्रुप पे मिल जाएगी। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो, काफ़ी सिंपल सिंपल कंसेप्ट आए हुए हैं। ए क्रॉस बी का कंसेप्ट भी बहुत सिंपल है। साथ ही साथ two cards from a pack of 52 cards are drawn at random with repetition, then probability that they both are, uh, समझ नहीं आ रहा है क्या hand writing, they both are white, they both would be a queen, ठीक है। तो, तो ये इलेवेंथ की प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन है। और यहाँ पे आप देख पा रहे हो सिंपल ट्रिग्नोमेट्री का एप्लीकेशन बेस्ड है। उसके अलावा आप कुछ क्वेश्चंस देखो तो सी यहाँ पे देखो फर्स्ट शिफ्ट की जो हैंड राइटिंग है ना, मे बी आपको समझ में ना आए, बट सेकंड शिफ्ट के जो फोटोज़ हैं आपको क्लियरली दिख जाएंगे, ठीक है। और वॉल्यूम ऑफ पैरेलल पाइप पे एक क्वेश्चन आया हुआ है, y equal to five e raise to three x plus three e raise to x, double derivative ढूंढना है, ठीक है। मॉड्यूलस फंक्शन पे एक सवाल आया है गाइज, ये क्वेश्चन वन अपॉन क्वाड्रेटिक का है। See this is also a good question. Integration पे अच्छे खासे सवाल देखने को मिले हैं। यहाँ पे किंग प्रॉपर्टी यूज होगी I guess. उसके अलावा इलेवेंथ के ट्रिग्नोमेट्री का ये क्वेश्चन है, ठीक है। वेक्टर्स पे इजी क्वेश्चन है, एपी एंड जीपी पे अच्छा सवाल आया है। मैट्रिसेस में काफ़ी सिंपल सवाल है, टेक्स्ट बुक का क्वेश्चन है। मीन और वेरिएंस, ये तो बच्चे वाले सवाल आते हैं। इस मीन और वेरिएंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखो रोल्स थ्योरम, ठीक है, मिनिमा एंड मैक्सिमा। देखो अभी भी आप चाहो मैं आपको बता सकता हूँ, आप तीन घंटे के अंदर, सिर्फ तीन घंटे के अंदर मैथ्स में पच्चीस क्वेश्चन की रिवीजन कर सकते हो, ठीक है। तो क्या कर लो आप, ट्रूथ टेबल कर लो, लॉजिक में ट्रूथ टेबल कर लो, ड्यूअल, निगेशन, इन सबको देख लो, और कनेक्टिव्स देख लो, ट्रूथ टेबल कर लो, और लास्ट में सर्किट है वो सब कर लो। मैट्रिसेस में इन्वर्स कर लो, मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन एडजॉइंट मेथड कर लो, इन्वर्स ट्रिग्नोमेट्री कर लो, और ट्रिग्नो के सिर्फ फॉर्मूलाज कर लो तो भी चलेगा। स्ट्रेट लाइन में चालीस ही क्वेश्चन है वो कर लो। Vector three D line plane text book के एग्जाम्पल कर लो, बहुत ही छोटे हैं। एलपीपी में आप कोई भी पिछले पाँच साल के पाँच क्वेश्चन कर लो, कोई भी मेथड से। एलपीपी पे वीडियो भी है दस पंद्रह मिनट का, आप देख लो, एलपीपी हो जाएगा। टाइम लगता है एलपीपी में एक डेढ़ minute, but it's worth it. Continuity में आप क्या कर सकते हो, लेंदी जाता है फिलहाल रख दो। डेरिवेटिव सिंपल सिंपल क्वेश्चन कर लो, हर एक एक्सरसाइज के दो दो चार चार क्वेश्चन, ताकि कंसेप्ट क्लियर हो जाए। Application of derivative, maxima minima easy है, इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग ईजी है, और अप्रोक्सीमेशन ईजी है। Rolle's theorem, Lagrange's mean value theorem दिख ही रहा है, एग्जाम में आ रहा है। सो गाइस बहुत सारी चीज़ें हैं। देखो ये पैरामेट्रिक डेरिवेटिव है, काफ़ी सिंपल है, डबल डेरिवेटिव है, ठीक है, इट्स रियली सिंपल गाइस। और प्रोबेबिलिटी में मीन और वेरिएंस आता है, तो प्रोबेबिलिटी के सारे सॉल्ड एग्जाम्पल कर लो। देखो अगर आपको लग रहा है किसी एक्सरसाइज में पचास क्वेश्चन है, इट विल टेक टाइम, तो आप क्या करो, जो जो क्वेश्चन कंसेप्ट है, कंसेप्ट आप कम से कम देख लो मिनिमम, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे देखो डिफरेंशियल इक्वेशन का बहुत ही अच्छा सवाल आया है, it's really good question. Linear differentiation पे भी एक सवाल आया हुआ है। Angle between line and plane, ये तो अरे कंसेप्ट ही वही है ना, एक्सरसाइज में जो है वही पूछेंगे, ठीक है। Find the equation of plane, ये भी काफ़ी सिंपल है। Find the parametric of circle, parametric of circle, तो यहाँ पे कोई मिस्टेक हुई है राइटिंग में। Area bounded by y square is equal to eight x. देखिए एरिया अंडर द कर्व बहुत ही सिंपल टॉपिक है, बहुत ही अच्छा टॉपिक है, आप उसको भी कर लो अच्छे से। यहाँ पे स्ट्रेट फॉरवर्ड सब्सटीट्यूशन हो सकता है, डिनोमिनेटर का डेरिवेटिव ऊपर है। तो देखिए इस तरीके से पेपर टफ नहीं आया, मैं पहले भी आपको पचास बार बता चुका हूँ। मैंने आपको एक चीज़ हमेशा से कही है कि अगर आप सीईटी के लेवल को देखोगे तो पच्चीस क्वेश्चन टेक्स्ट बुक लेवल ही मिलेंगे, और वही हुआ, क्वेश्चन टफ नहीं आया। अभी भी टाइम है, टेक्स्ट बुक के कंसेप्ट रिवाइज कर लो, पच्चीस क्वेश्चन आपके यू बन जाएंगे, बाकी के लिए एफर्ट्स देने पड़ेंगे आपको, ठीक है।
मैथ्स में मतलब हंड्रेड आउट ऑफ फिफ्टी लाना इट्स नॉट अ डिफिकल्ट। अभी भी नहीं पढ़ा है ये देख लो, आपके लिए एनालिसिस था। बाकी ज़्यादा डिटेल में मैंने Telegram पे दे रखा है, जिसके बारे में बात करने की नीड नहीं है। See you guys, all the best, wish you wish you wonderful, successful, happy and fabulous life. God bless you and your family with good health. आशा करता हूँ, उम्मीद करता हूँ लाइफ में बहुत प्रोग्रेस करेंगे। एंड मम्मी पापा का आशीर्वाद साथ में लेके जाइए, क्योंकि वही सबसे बढ़कर है और वही आपको अंत तक साथ देंगे। ठीक है, उनका सपोर्ट आपके साथ रहेगा तो फिर आप बहुत आगे तक जाएंगे। See you, take care and best wishes from my side. ठीक है, सी यू.